अगर आपके Union Bank of India अकाउंट से किसी भी तरह से पैसे कट रहे हैं, या किसी प्रकार से कट गए हैं, तो क्या करें क्योंकि समय पर ध्यान न देने पर यह आपके लिए एक बहुत बड़ी समस्या हो सकती है, और आपका नुकसान हो सकता है, जानकारी के लिए बता दे हम आपको बैंक की कुछ गलतियों या कुछ तकनीक समस्याओं से भी आपके अकाउंट से कभी भी और कितने भी पैसे कट सकते हैं, इसके अलावा बढ़ रहे स्केम्स और फ्रॉड के साथ थोड़ा थोड़ा करके पूरा का पूरा, Union Bank of India खाता ही खाली होने की संभावना हो सकती है, आज के समय में हम सभी का एक बैंक अकाउंट होता है और हमारा जो भी पैसा होता है, हम उसे अपने बैंक में जमा कर देते हैं, कभी कभी क्या होता है, जो भी हमारे बैंक खाते में पैसे होते हैं, उसमें से धीरे धीरे पैसे कटते रहते हैं, जिससे हमारे Union Bank of India अकाउंट में जमा पैसे कम होते चले जाते हैं, कभी-कभी अचानक से बहुत ज़्यादा पैसे भी कट जाते हैं, खाते से पैसे कटे और SMS आया कि आपके खाते से इतने पैसे कट गए मन उदास हो गया सोच में पढ़ गए कोई लेंदेन, नहीं कि या फिर भी ये पैसे खाते से क्यों कटे और अब क्या करें, या फिर आप कोई भी ऑनलाइन लेंदेन करते और आपके पैसे कट जाते हैं, और लेंदेन नहीं हो पाता है, आपके अकाउंट से किसी भी तरीके से पैसे कट रहे हैं, या कट गए हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखे तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे तो चलिए बात कर लेते हैं कि हमारे Union Bank of India अकाउंट से किन-किन तरीकों से पैसे कटते हैं और क्यों कटते हैं, पहले बात करेंगे जब भी हमारे अकाउंट से 10, 20, 50, 100, 500 करके महीने में या साल में पैसे कट रहे हैं तो हो सकता है आपके अकाउंट में कोई सर्विस EMI ASIP एक्टिवेट हो कभी-कभी। बार ऐसा भी होता है कि हमारे अकाउंट से 500, 1000 या उससे ज़्यादा पैसे कट जाते हैं, ऐसे में हो सकता है आपके साथ कोई फ्राड हुआ हो और कभी-कभी बैंक की कुछ तक्निकी दिक किया है और हमारे अकाउंट से पैसे कट गए वह चेक करके आपको बता देंगे कि आपके पैसे, क्यों कटे है आप उनसे पूरी जांकारी ले समाधा ना हो तो आपको, दो से तीन दिन के अंदर बैंक विजिट करने की आब सकता है, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर ले